नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Mayank study point पर। और मैं हूं आपका होस्ट मयंक साव और आज का हमारा वीडियो प्रोडक्शन मैनेजमेंट का है, जिसके अंदर हम लोग जानेंगे types of plant layout के बारे में। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग plant layout कैसे होता है, क्यों होता है और उसके फोर एम्स जाने थे। फोर एम्स मैंने क्या क्या बताया था आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। तो वहाँ पे हम लोगों ने इंपॉर्टेंस, नीड्स, ऑब्जेक्टिव्स जाना था। आज हम लोग उसके टाइप्स जानेंगे और अगले वीडियो में इसके कुछ और फैक्टर्स जानेंगे। उसके बाद ये plant layout का टॉपिक जो है प्रॉपरली खत्म हो जाएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी इस चैनल को कर दिए सब्सक्राइब और प्रेस कर दिए बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सकें। तो बढ़ते हैं आज का मेरे टॉपिक की तरफ। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे बात करें types of plant layout की, तो यहाँ पे plant layout की कौन-कौन से टाइप है। यहाँ पे बेसिकली हम लोगों ने चार टाइप्स देखा है। तो पहले हम लोग उसके बारे में जानते हैं। Production result from man materials and machinery together with management. तो जैसे कि हम लोग का ये फोर एम से प्रोडक्शन रिजल्ट जिससे निकलता है, man materials and machinery together with management. Management के थ्रू ये तीनों मैनेज किया जाता है। The characteristics are changed to manufacture a product layout begins with which element of elements mentioned above move. फिर यहाँ पे मैन्युफैक्चर के टाइम पे जो प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चर होता है, तो जाहिर है हम लोग को मालूम है कि कोई भी प्रोडक्ट एक मशीन से नहीं बनता, उसके लिए बहुत सारा मशीन होता है। कुछ कुछ दूसरा, कुछ रैपर्स बनाता है, कुछ बॉटल्स बनाता है, कुछ लिक्विड्स बनाता है, तो अलग-अलग तरह का मशीन होता है। तो वो मशीन जो है एलिमेंट्स है यहाँ पे, और उन सभी एलिमेंट्स को जोड़कर एक से एक जगह से दूसरे जगह लेकर, दूसरी जगह से तीसरी जगह लेकर, तीसरी जगह से चौथे जगह लेके उसे पूरा प्रोडक्ट कंप्लीट करता है और उसे मार्केट में भेजता है। तो हम लोगों ने यहाँ पे keeping in view the type of industry and volume of production, the type of layout to be selected is to be decided from the following. तो यहाँ पे हम लोग कौन किस तरह के प्रोडक्ट बनाएंगे, वहाँ पे हम लोगों ने चार पॉइंट्स लिखे हैं। प्रोडक्ट और लाइन लेआउट, ये जिसे हम लोग product layout या फिर लाइन लेआउट बोल सकते हैं, या फिर प्रोसेस या फिर फंक्शनल लेआउट बोलते हैं। फिर आता है fixed position layout और आता है combination type of layout. Combination type of layout को हम लोग प्रोडक्ट प्राइस लेआउट भी बोलते हैं। तो ये होता है, ये सारे लेआउट्स हैं, इन लेआउट्स पे प्रोडक्ट बनते हैं। तो सबसे पहले हम लोग आता है प्रोडक्ट और लाइन लेआउट, यानी कि प्रोडक्ट या फिर लाइन लेआउट।
If all the processing if all the processing equipments and machines are arranged according to the sequence of operations of a product, the layout is called product type of layout. एक ऐसा प्रोसेस, एक ऐसा इक्विपमेंट जो इसमें सभी कुछ को मिलाकर, जिसमें सभी मशीन्स को अरेंज करके एक साइज में एक लाइन से काम किया जाता है, उस ऑपरेशन उस प्रोडक्ट किया जाता है, उसे हम लोग plant layout कहते हैं या फिर product, the layout is called product type of layout कहते हैं। In this type of layout only one product और one type of product is produced. और इस तरह के प्रोडक्ट में सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बन सकता है, उससे ज़्यादा नहीं बन सकता है। This product must be standardized and standardized and produced in large quantities in order to justify the product layout. और इसमें क्या होता है कि प्रोडक्ट का स्टैंडर्डाइज किया जाता है, उस प्रोडक्ट का लार्ज क्वांटिटी बनाया जाता है, जो लार्ज ऑर्डर होता है उसको जस्टिफाई किया जाता है इस प्रोडक्ट के लेआउट से। इसमें एक प्रोडक्ट जैसे कि यहाँ पे हम लोग डायग्राम में देख सकते हैं कि ये रॉ मटेरियल्स है, यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं ये रॉ मटेरियल्स है और ये फिनिश्ड गुड्स है। यहाँ पे रॉ मटेरियल्स को लगाया गया है, पहले उसका टर्न, एक मशीन है टर्न किया गया, उसको ड्रिल किया गया, उसके बाद फिर मिल में किया गया, उसको मिला रहा, मिलाया जा रहा है या फिर मिल कुछ भी होता है या फिर ग्राइंड, फिर उसको मिलाया जा रहा है, उसके बाद फिर बोर किया जा रहा है। जैसे कि ये साड़ी का है, ये साड़ी का है, पहले से पहले उसे टर्न किया जाता है, फिर उसे ड्रिल किया जाता है, उसे मिल किया जाता है, उसे ग्राइंड किया जाता है, ग्राइंडर में ग्राइंड किया जाता है, उसके बाद फिर उसे बोर किया जाता है, उसे रीम किया जाता है, उसे इंस्पेक्ट किया जाता है, उसके बाद उसको पैक किया जाता है, उसके बाद वो मार्केट में भेज दिया जाता है, जिसको हम लोग फिनिश्ड गुड कहते हैं। इसी तरह से डिपार्टमेंट ये ए है, ये डिपार्टमेंट बी है। डिपार्टमेंट बी में भी सेम उसी तरीके से होता है। तो एक बार में एक ही प्रोडक्ट बन रहा है, अगर इसमें से अगर ये प्रो ये मशीन ख़राब हो जाए या फिर ये मशीन ख़राब हो जाए या फिर ये मशीन ख़राब हो जाए या फिर ये मशीन ख़राब हो जाए, तो सभी का काम जो है एक साथ रुक जाएगा। ऐसा नहीं कि ये ख़राब हो गया तो चलो हम ड्रिल कर लेते हैं, मिल कर देते हैं, ग्राइंड कर देते हैं, नहीं, यहाँ पे सभी को एक साथ काम करना था। अगर एक नंबर वाला मशीन ख़राब हो गया तो यहाँ पे सभी का काम रुक जाएगा, अगर आठ नंबर वाला ख़राब हो गया तो तब भी यहाँ पे सभी का ख़राब हो जाएगा। यानी कि इस लाइन में जितने भी मशीन्स है वन टू एट, कोई भी कहीं से भी ख़राब हो जाए तो सभी का काम वापस से रुक जाएगा। तो यही होता है, यही होता है प्रोडक्ट, प्रोडक्ट और line layout. The raw material is supplied at one end of the line and goes from one operation to the next quite rapidly with minimum work in process, storage and material handling. Figure number 3.3 shows product layout for two types of product A and B. तो यहाँ पे दो तरह का प्रोडक्ट जैसे कि बताया गया कि प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी दोनों का डिपार्टमेंट है अलग-अलग। कोई साड़ी बना रहा है, कोई कपड़ा बना रहा है, तो सबका काम एक ही है। इसमें वो कास्ट कर रहा है, ग्राइंड कर रहा है, टर्न कर रहा है, ड्रिल कर रहा है, मील कर रहा है, पेंट कर रहा है, इंस्पेक्ट कर रहा है और पैक कर रहा है और भेज दे रहा है, उसे हम लोग फिक्स्ड गुड कहते हैं। और यहाँ पे साड़ी बना है तो पहले उसको ड्रिल कर रहा है, टर्न कर रहा है, उसका ड्रिल कर रहा है, उसके बाद मील कर रहा है, उसके ग्राइंड, बोर, रीम, इंस्पेक्ट और पैक और फिनिश्ड गुड्स। तो ये होता है, ये एक लाइन, ये एक सीरीज़ है, ये सीरीज़ को हम लोग प्रोडक्ट लाइन, प्रोडक्ट और लाइन लेआउट बोलते हैं क्योंकि ये लाइन में है। अगर एक का भी ख़राब हो जाता है, एक का भी अगर मशीन ख़राब हो जाता है, एक का भी, तो यहाँ पे काम करना बंद हो जाएगा, काम बंद हो जाएगा। तो इसके कुछ एडवांटेज और लिमिटेशंस भी है, उसे हम लोग जानते हैं। तो इसका एडवांटेज क्या है, lower total material handling cost, जो टोटल मटेरियल कॉस्ट है, हैंडलिंग कॉस्ट है, वो लोअर रहता है, बहुत कम रहता है। फिर there is less work in progress, इसमें काम भी बहुत कम होता है, बहुत धीरे धीरे होता है, बहुत धीमे तरीके से होता है। उसके बाद फिर better utilization of man and machine, यहाँ पे मैन और मशीन का बेटर यूटिलाइज किया जाता है कंपनी द्वारा। उसके बाद less floor area is occupied by material in transit for temporary storage, ये फ्लोर एरिया का बहुत ही कम एरिया लेता है, बहुत कम एरिया में ये बन जाता है। जैसे कि हम लोग यहाँ पे पेपर का प्लेट या फिर प्लास्टिक का प्लेट देख सकते हैं या फिर थर्माकोल का प्लेट देख सकते हैं, वो बस 200 स्क्वायर फीट्स में हो जाते हैं। उसके लिए ज़्यादा जगह नहीं चाहिए, उसके लिए बस एक से दो मशीन चाहिए और एक से दो लोग चाहिए बस। उसके बाद जो है आपका प्लेट जो है बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे जगह भी कम, एरिया भी कम ये ऑक्यूपाइड करता है और टेम्प्रोरी स्टोरेज भी रहता है। उसके बाद फिर greater simplicity of production control, production control का सिंप्लिसिटी भी बहुत अच्छा होता है। उसका total production time is also minimized, और इसका प्रोडक्शन टाइम जो है वो भी मिनिमाइज्ड रहता है कि कितने कम समय में ये हो जाएगा। उसके बाद लिमिटेशन ऑफ product layout, अब जानते हैं limitation. No flexibility which is general required in obtain in this layout, इसमें कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होता है, ये हमेशा के लिए रिक्वायर्ड रहता है, इस लेआउट को हमेशा रेडी रखा जाता है। उसके बाद फिर the manufacturing cost increase with the fall in volume of production, फिर मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट जो है वो इंक्रीज रहता है, इसका प्रोडक्शन का वॉल्यूम भी जो है वो फॉल होता रहता है। उसके बाद in one or two lines are running light there is considerable machine idleness. Idleness इसमें होता है कि ये एक से दो लाइन में बनता है, ये एक से दो लाइन का मशीन होता है जिसमें एक रनिंग लाइट चलता रहता है, कंटिन्यू चलता रहता है, और ये मशीन जो होता है कभी आइडल, ये आइडलनेस नहीं होता है, ये सॉरी ये आइडलनेस होता है, ये कभी थकेगा नहीं या फिर ये कभी बंद होगा नहीं। उसके बाद फिर आता है a single machine broke down may shut down the whole production line. जैसे कि मैंने आपको ऊपर में बताया कि एक भी मशीन अगर ख़राब हो जाता है या फिर बंद हो जाता है तो सारा का सारा काम जो है बंद हो जाएगा। उसके बाद आता है specialised and strict supervision essential. इसमें क्या होता है, स्ट्रिक्टली इस काम को चेक किया जाता है, स्पेशलाइज तरीके से देखा जाता है और इसके, इसे सुपरवाइज किया जाता है कि इसमें कुछ फॉल्ट तो नहीं आ रहा, अगर फॉल्ट आ रहा है तो उसे तुरंत चेंज कर देते हैं। अब हम लोग यहाँ पे बात करें प्रोसेस और फंक्शन लेआउट, प्रोसेस और फंक्शन लेआउट यानी कि प्रोसेस या फिर फंक्शन लेआउट कह सकते हैं। The process layout is particularly useful where low volume of production is need is needed. If the products are not standardized, the project the process layout is more desirable because it has greater process flexibility than other. इसमें क्या होता है, द लेआउट है, प्रोसेस है, process layout है, वो एक यूज़फुल तरीके से काम किया जाता है। इसमें वॉल्यूम इसका बहुत लो होता है प्रोडक्शन का, इसमें प्रोडक्शन नीड बहुत कम होता है और यह प्रोडक्ट का स्टैंडर्डाइज्ड भी मेंटेन करता है। उस process layout से कितना डिज़ायरेबल है उस प्रोडक्ट को लेके, उसको उसका वो कितना फ्लेक्सिबल है, ये सब जज किया जाता है। उसके बाद in this type of layout the machine are not arranged according, और इस तरह के लेआउट में मशीन जो है वो अकॉर्डिंगली नहीं रखा जाता है, जहाँ तहाँ जैसे तैसे ऊपर नीचे इधर उधर साइड में ऐसे रखा जाता है। इसका कोई एक फिक्स जगह नहीं है कि पहले हम टर्न करेंगे या फिर ड्रिल करेंगे या फिर पेंट करेंगे, इसमें कुछ नहीं, आप पहले कुछ भी दे दीजिए वो सब एक साथ कर लेगा। तो यहाँ पे यही होता है, इसको अरेंज करके नहीं रखा जाता है सीक्वेंस में, और ये ऑपरेशन भी जो है बहुत ही सही तरीके से करता है। उसके बाद फिर यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि इसका डायग्राम क्या है। तो this layout is commonly suitable on non repetitive jobs, ये सूटेबल होता है नॉन रिपीटेटिव जॉब्स के लिए। Same type of operation facilities are group together such as a lathe with will be placed at one place and all the drill machines are not are at another place and so on. See figure 3.4 for process layout. Therefore the process carried out in any area is according to the machine available in the area. तो यहाँ पे वही बताया गया कि देखिए यहाँ पे जैसे कि ये रॉ मटेरियल्स है, यहाँ पे फिनिश्ड गुड स्टोरेज है, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग को फॉरेन सेक्शन रखा गया, उसके बाद ग्राइंडिंग, उसके बाद मिलिंग, मिलिंग सेक्शन, उसके बाद ड्रिलिंग, उसके बाद हीट ट्रीटमेंट सिलेक्शन, उसके बाद इंस्पेक्शन, उसके बाद फिर पैकिंग। तो यहाँ पे किसी को भी अरेंज करके रखा नहीं गया, यहाँ पे आप जहाँ से जिसको ऐड करना चाहे वैसे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे दो डिपार्टमेंट हम लोग को दिया हुआ है, या फाउंड्री, उसके बाद फिर मिलिंग सेक्शन, उसके बाद ग्राइंडिंग, उसके बाद ड्रिलिंग, उसके बाद हीट ट्रीटमेंट, उसके बाद इंस्पेक्शन, उसके बाद पैकिंग। तो यहाँ पे आप जैसे चाहे इसको रख दीजिए, वहाँ पे ये अपना काम कर लेगा। तो ये होता है प्रोडक्ट ए और बी का। फिर ये हम लोग का हो गया प्रोसेस, process layout. अब इसका एडवांटेज और लिमिटेशन देख लेते हैं। इसका एडवांटेज और लिमिटेशन है, advantage of process layout.
क्या है, there will be a less duplicate of machines, thus total investment in equipment purchase will be reduced. इसमें क्या होता है, डुप्लीकेट जो डुप्लीकेट मशीन जो होता है वो बहुत ही कम होता है, डुप्लीकेशन बनाने के लिए बहुत ही कम मिलता है, या फिर इसमें टोटल इन्वेस्टमेंट इक्विपमेंट का परचेज करने पे होता है और बहुत ही कम होने होने लगता है, इसका इक्विपमेंट जो है रिड्यूस होने लगता है परचेज का। उसके बाद it offers better and more efficient supervision through specialization at various level. और ये बहुत अलग अलग तरह से अलग अलग लेवल का प्रोडक्ट में सुपरवाइज करता है। इसका बेटर, इसका ऑफर भी बेटर रहता है, ये मोर एफिशिएंटली काम करता है, इसका वेरियस लेवल भी बहुत अलग होता है। उसके फिर there is a greater flexibility in equipment and man power, thus load distribution is easily controlled. और ये बहुत ही ग्रेट, बहुत ही अच्छा फ्लेक्सिबिलिटी इक्विपमेंट है। इसमें मैन पावर जो है ज़्यादा लोड डिस्ट्रीब्यूशन लोड भी नहीं दे सकता है और इजीली कंट्रोल भी होता है। अगर आप लोड दे भी दे रहे हो मैन पावर का तो भी ये कंट्रोल बहुत ही आराम से करेगा, इजीली कंट्रोल करेगा। इसमें कोई ऐसा नहीं कि कुछ ख़राब हो जाएगा या फिर कुछ ज़्यादा लोड होने पे मशीन बंद हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। फिर इसमें क्या होता है, better utilization of equipment available in possible. फिर बेटर यूटिलाइजेशन भी देखने को मिलता है इक्विपमेंट का जो हमेशा पॉसिबल रहता है। फिर breakdown of equipment can be easily handled by transferring work to another machine work station. और फिर ये क्या होता है, ये इजीली हैंडल्ड होता है कि आप एक जगह से दूसरा जगह अपना मशीन को भेज सकते हो, कर सकते हो वहाँ पे काम। फिर आता है there will be better control of complicated और precision Persian process easily specially where much inspection is required. फिर ये बेटर कंट्रोल्ड भी होता है, कॉम्प्लिकेटेड भी होता है और प्रीसियस प्रोसेस भी होता है, प्रीसियस प्रोसेस भी होता है। उसके बाद फिर स्पेशली ये इंस्पेक्ट किया जाता है, जब ये इसका रिक्वायर होता है तभी इसका काम होता है। फिर आता है लिमिटेशन। लिमिटेशन ऑफ प्रोसेस में क्या होता है, there are long material flows lines and hence the expensive handle in required. इसमें क्या होता है, लॉन्ग मटेरियल फ्लो लाइंस का भी मतलब जो बड़ा एरिया चाहिए होता है, एक्सपेंसिव हैंडलिंग चाहिए होता है, इसको सही तरीके से रिक्वायर करना होता है कि कौन सा, कौन से लोग इसे हैंडल कर पाएंगे, इसके लिए जानना पड़ता है। उसका total production cycle time is more owing the long distance and waiting at various points. और ये प्रोडक्शन साइकिल टोटल जब प्रोडक्शन बनना होता है तो इस प्रोडक्शन साइकिल में थोड़ा टाइम भी लगता है और बहुत ही लंबा समय भी लगता है और लॉन्ग डिस्टेंस भी लगता है। कभी-कभी बहुत वेट भी करना पड़ता है इसका वेरियस टाइम वेरियस पॉइंट पे पहुंचने के लिए।
फिर since more work is queue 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 and waiting for further operation hence bottlenecks occur. तो यहाँ पे जैसे कि सिंस मोर वर्क, जैसे कि आप किसी कंपनी में बॉटल बना रहे हो तो बॉटल का ढक्कन भी सोच रहे हो बनाने का, तो उसी मशीन पे आप बॉटल का ढक्कन भी बना सकते हो। फिर आता है generally more floor area is required. इसमें सबसे ज़्यादा एरिया रिक्वायर होता है कि आप एक, एक रूम में या फिर दो रूम में आप इसको नहीं बना सकते हो, आपका, आपको कम से कम एक बड़ा सा रूम चाहिए होगा या फिर बड़ा इंडस्ट्री चाहिए होगा, बहुत एरिया ये कवर करता है। Since work does not flow through definite lines, counting and scheduling is more tedious. फिर ये इसका जो वर्क है, इसका जो काम है वो does not flow through defined line, ये एक लाइन से दूसरे लाइन में नहीं जाता, ये कहीं से भी कहीं चला जाएगा। इसका आप कहीं भी आप सेलेक्ट करोगे तो ये वहाँ से वहाँ चला जाएगा और ये पूरा प्रोडक्शन को सही तरीके से बना कर ही आपको देगा। उसके बाद आता है specialisation creates monotony and there will be difficulty for the laid workers to find job in other industry. उसके बाद फिर इस इस ये स्पेशलाइजेशन क्रिएट करता है, मोनोटोनी क्रिएट करता है और डिफ़िकल्टी भी कई बार लेकर आता है। जो लेड वर्कर्स होते हैं उनको जॉब नहीं मिल रहा तो उनको जॉब देने में भी ये हेल्प करता है ये इंडस्ट्री। उसके बाद आता है हम लोग का fixed position layout. ये तीन नंबर पॉइंट है हमारा फिक्स्ड पोजीशन की एक ही जगह पे वो सामान रखा हो। जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं शिप, शिप का या फिर बड़ा बड़ा प्लेन का, कि प्लेन तो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाएगा, उस, उसके पास सभी मशीन को लाना पड़ेगा जब वो बन रहा होता है। अगर आप शिप बनने का वीडियो देख रहे हो, जो बड़ा बड़ा समुद्री जहाज होता है, उसका अगर आप कहीं यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हो या फिर कहीं से देखे हो तो वहाँ पे आप देखो कि शिप एक ही जगह बनता है, बस उसके पास जितने भी इक्विपमेंट्स है, मैन पावर्स है, मटेरियल्स है, सब वहाँ पे लाके उन्हें कलेक्ट करके बनाया जाता है। तो ये वहीं पे यूज़ होता है। तो जैसे कि this type of layout is the least important for today's manufacturing industry. In this type of layout the major component remain a fixed location, other materials, part, tools, machinery, man power and other supporting equipment are brought to this location. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर कोई प्लेन या फिर कोई शिप या फिर कोई बड़ा इंडस्ट्री बन रहा है या फिर ट्रक बन रहा है तो ये एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना पॉसिबल नहीं है। सभी इक्विपमेंट्स को, सभी टूल्स को, सभी मैन पावर को, सभी पार्ट्स को एक जगह इकट्ठा करके उस लोकेशन में ला कर वहाँ पे बनाया जाता है, उसको कलेक्ट करके उस शिप को या फिर उस प्लेन को बनाया जाता है। The major component और body of the product remains a fixed position because it is too heavy or too big and as such is economical and convenient to bring the necessary tools and equipments to workplace along with the manpower. This type of layout is used in manufacturing the boilers, hydraulic And system turbines and ships etcetera जो जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे कि ये बहुत हैवी भी होता है, बहुत बड़ा भी होता है, जैसे एक जगह से दूसरी जगह लेके जाने में बहुत प्रॉब्लम होता है। कई बार ऐसा अगर ज़रूरी हो जाता है ले जाना तो उसमें इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स भी आने लगते हैं, यानी कि पैसे के भी ज़रूरत पड़ने लगते हैं, क्योंकि उतना सारा सामान एक साथ कौन ढोकर लेके जाएगा और कैसे लेकर जाएगा। फिर आता है advantage offered by fixed position layout. इसका अब एडवांटेज हम लोग जानेंगे। मटेरियल मूवमेंट इज़ रिड्यूस्ड, जो मटेरियल मूवमेंट है वो कम हो जाता है कि इधर से उधर सामान को लेके जाना है जो भी बन रहा है। फिर capital investment is minimised, capital investment भी मिनिमाइज्ड हो जाता है। फिर the task is usually done by gang of operators, यहाँ पे जो काम है वो कंप्लीट होता है एक ग्रुप के हिसाब से कि एक ग्रुप में पचास लोग काम कर रहे हैं, दस लोग काम कर रहे हैं, इस तरीके से कंप्लीट होता है। फिर hence continuity of operation is ensured. Production centres are independent to each other, production centre जो है वो एक दूसरे के साथ इंडिपेंडेंट रहते हैं। उसके बाद hence effective planning and loading can be made, thus total production cost will be reduce and. तो यहाँ यहाँ पे प्रोडक्शन सेंटर्स भी जो है प्लानिंग के द्वारा, इफेक्टिव प्लानिंग द्वारा होता है, इसका लोडिंग भी बहुत ही कम तरीके से होता है। उसके बाद टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट भी रिड्यूस किया जाता है। उसके बाद फिर लास्ट हम लोग का पॉइंट आता है, it offers greater flexibility and allows changing in product design, product mix and production volume. तो यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी भी देखा गया, बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है और इसमें चेंजेस भी हम लोग को अलाउ किए गया है कि देखने को मिलता है। इसमें प्रोडक्ट डिज़ाइन में चेंजेस देखने को मिलते हैं, प्रोडक्ट मिक्स में देखने को मिलते हैं, प्रोडक्शन वॉल्यूम में देखने को मिलते हैं। अब आता है इसका लिमिटेशन। लिमिटेशन क्या है? Highly skilled man power is required, जिसका बहुत ज़्यादा वर्किंग स्किल है या फिर बहुत ज़्यादा उसको एक्सपीरियंस है, बहुत ही ज़्यादा उसके पास नॉलेज है, लैक ऑफ नॉलेज है, वही लोग इस काम को कर सकेंगे। मैन पावर उन्हीं लोग को रिक्वायर होता है ऑर्गेनाइजेशन का। फिर movement of machines equipments to production centre में भी टाइम कंज्यूमिंग। फिर मशीन का अगर मूवमेंट होगा, इक्विपमेंट का मूवमेंट होगा, तो प्रोडक्शन सेंटर भी जो है एक टाइम कंज्यूम करता है कि मुझे इतना टाइम लगेगा, उतना टाइम लगेगा, दस दिन लगेगा, पचास दिन लगेगा, एक महीने लगेगा, इस तरीके से। उसके बाद आता है complicated fixtures may be required for positioning of jobs and tools, this may increase the cost of production. फिर कॉम्प्लिकेटेड फिक्सचर्स जो होते हैं, जो भी काम उसमें चल रहा है, फिक्सचर जो भी हो रहे हैं, तो उसमें कई बार कॉम्प्लिकेशन दिखने लगता है, उसका रिक्वायरमेंट जो है, पोजिशनिंग रिक्वायरमेंट जो है, जॉब टूल्स में चेंजेस आने लगते हैं, इन कॉस्ट का प्रोडक्शन कॉस्ट भी इंक्रीज होने लगता है। अब जाहिर है अगर कुछ चेंज हो रहा है या फिर नया चीज़ लेकर आया जा रहा है, उसमें नया कुछ सामान फिक्स किया जा रहा है, तो कॉस्ट भी इंक्रीज होगा। फिर आता है कॉम्बिनेशन टाइप ऑफ लेआउट। ये हम लोग का वीडियो का आखिरी पॉइंट है और सबसे इम्पॉर्टेंट भी कॉम्बिनेशन टाइप ऑफ लेआउट। इसमें प्रोसेस और प्रोसेस और प्लांट दोनों का होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे क्या होता है, now nowadays in pure state any one form of layout discussed above a rarely fund rarely fund. तो आज के टाइम पे, आज के डेट पे जो सभी जो प्योर स्टेट्स है जहाँ पे ये काम होते हैं, ये लेआउट बनते हैं, तो वहाँ पे ये डिस्कस किया जाता है कि कौन सा कौन सा लेआउट को हम लोग अपने फैक्ट्री में यूज़ करेंगे। Therefore generally the layouts used in industry are compromise of the above mentioned layouts. कुछ कुछ हालांकि सभी जितने भी इंडस्ट्री है वो एक दूसरे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करके रखते हैं कि ठीक है मैं से मैं यहाँ पे पेंसिल बनाऊंगा, तुम ग्रेफाइट बनाओ, मैं यहाँ रबड़ बनाऊंगा, तुम वहाँ पे पेन बनाओ, ये करो वो करो, इस तरह से एक दूसरे के साथ चलते रहते हैं। तो दोनों के पास इक्विपमेंट रहते हैं, उसका इक्विपमेंट जब ख़त्म हो जाता है तो इसके पास आ जाता है। फिर every layout has got certain advantage, और हर एक लेआउट का एक अपना एडवांटेज होता है और एक अपना लिमिटेशंस होता है। Therefore industry would not like to use any type of layout as such. और कई सारे ऐसे इंडस्ट्रीज भी होते हैं जो अलग-अलग तरह के लेआउट को यूज़ करना पसंद नहीं करते। उसके बाद आता है flexibility is a very important factor, और ये ज-, बहुत ज़रूरी होता है फ्लेक्सिबिलिटी की किसी भी कंपनी के अंदर, किसी भी plant layout के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी कितना है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। So layout should be such which can help moulded according to the requirements. तो यहाँ पे लेआउट जो होता है वो मोल्ड रहता है, वो अकॉर्डिंगली जो ढला हुआ है उसके ऊपर जो काम चल रहा है उस, उसके अकॉर्डिंगली उसके रिक्वायरमेंट्स, इंडस्ट्रियल रिक्वायरमेंट्स को काम करवाता है या फिर इन्वेस्टमेंट उसमें बढ़वाता है। फिर आता है if the good features of all type of layouts are connected a compromise solution can be obtain which will be more economical and flexible. और ये जो होता है it if the good features, इसमें अगर जो सही फीचर्स है वो हर तरह का बहुत सारा ऐसा फीचर्स, अलग-अलग टाइप के फीचर्स है वो एक दूसरे के लेआउट के साथ कनेक्टेड रहते हैं और एक दूसरे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ भी करते हैं और उनका सॉल्यूशन भी लेकर आते हैं कि अगर कुछ इशू आ गया तो ये किस तरह से बना, वो किस तरह से बना, ये प्रोडक्ट किस तरह से आया, इस तरीके से हम लोग इसका सॉल्यूशन भी निकाल सकते हैं इंडस्ट्री के द्वारा। और ये बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है और इकोनॉमिकल फ्लेक्सिबल भी रहता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो जाते जाते वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सकें। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जुड़े रहें mayank's study point के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।